Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 11 सितंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आज को काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस स्लाइड पर दिए गए सभी पॉइंट्स को जरूर पढ़ें। कोई भी आपका डाउट हो, कुछ भी आप पूछना चाहें तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व कौन सा राज्य स्थापित करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं गोवा, उड़ीसा, पंजाब या फिर तमिलनाडु। सही आंसर यहाँ पर रहेगा option D. So Tamil Nadu will set up India's first dugong conservation reserve. तो देखिए फ्रेंड्स, तमिलनाडु सरकार ने कहा है कि हम पाक बे, यहाँ पर इंडिया का फर्स्ट डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व, इसको सेटअप करेंगे। आपको जानना चाहिए जो ये डुगोंग है इसको सी काउ भी बोला जाता है और ये हर्बीवोरस मैमल है, यानी कि जो प्लांट्स वगैरह खाते हैं उसको बोलते हैं हर्बीवोरस। और आपको बता दें ये तीन मीटर तक की लॉन्ग हो सकते हैं और 300 केजी तक इनका भार हो सकता है और पैंसठ से सत्तर साल ये आराम से जी लेते हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए ओवरऑल ये थर्टी कंट्रीज़ में पाई जाती हैं और ये Gulf of Mannar, Gulf of Kutch, Palk Bay और अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में भी पाए जाते हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए अंडमान एंड निकोबार के तो ये स्टेट एनिमल भी हैं। और हाल ही में हमने तमिलनाडु से जुड़ा हुआ Current Affairs ये पढ़ा था कि तमिलनाडु के सीएम ने मक्कलाई थेडी मरुतुवम स्कीम इसको लॉन्च किया है। तो इस तरह की जो स्कीम आती है तो हम कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है कि केरल है या फिर तमिलनाडु है, तो याद रखिएगा तमिलनाडु। साथ ही आपको जानना चाहिए तमिलनाडु में हाल ही में आदिपुरम फेस्टिवल ये भी मनाया गया। तमिलनाडु के बारे में थोड़ी static gk जान लेते हैं। तो चीफ मिनिस्टर आप जानते हैं एम के स्टालिन हैं। गवर्नर अब तक यहाँ पर बनवारी लाल पुरोहित थे, लेकिन बिल्कुल लेटेस्ट चेंज हो गए हैं। अब जो नागालैंड के गवर्नर थे उनको तमिलनाडु का गवर्नर बना दिया गया है, आर एन रवि इनका नाम है। साथ ही कैपिटल चेन्नई है, आप सभी जानते हैं। Meenakshi temple, Brihadeeswara temple, Shri Ranganath Swamy temple, Ramanath Swamy temple और यहाँ पर जो भरतनाट्यम डांस है ये काफ़ी फेमस है, आपने सुना ही होगा। साथ ही आगे अगर हम टाइगर रिजर्व्स की बात करें तो Mudumalai tiger reserve, Anamalai tiger reserve, Sathyamangalam tiger reserve, Mundanthurai tiger reserve और श्रीविल्लीपुथुर मेगामलाई टाइगर रिजर्व, ये सभी यहाँ पर हैं, इनको आप नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। साथ ही मुकुर्ती नेशनल पार्क काफ़ी फेमस है, Guindy national park, Gulf of Mannar marine national park, Point Calimere wildlife sanctuary और कलाकड़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहीं पर स्थित है। दस वर्षीय दुबई गोल्डन वीजा प्राप्त करने वाले दुनिया के पहले पेशेवर गोल्फर कौन बने? सही आंसर होगा option D. So Jeev Milkha Singh became the first professional golfer in the world to receive the prestigious 10-year Dubai Golden Visa.
आगे बढ़ते हैं। आगामी टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप के लिए टीम इंडिया के मेंटर के रूप में किसे चुना गया है? एम एस धोनी, युवराज सिंह, वीरेंद्र सहवाग या फिर गौतम गंभीर? सही आंसर यहाँ पर रहेगा option A. So M S Dhoni has been roped in as Team India's mentor for the upcoming T twenty cricket world cup. तो देखिए फ्रेंड्स, अब जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होने वाला है उसके लिए एम एस धोनी इनको भारतीय टीम का मेंटर जो है चुना गया है फॉर द मर्की इवेंट. ये याद रखिएगा, अभी मैं आपको इसका मतलब बताऊंगा क्योंकि ये कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। साथ ही आपको जानना चाहिए B C B C C I ने हाल ही में पंद्रह जो प्लेयर हैं इनकी स्क्वाड को घोषित कर दिया है, कौन-कौन खेलेंगे। और जो ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है ये सत्रह अक्टूबर से यूएई और ओमान में खेला जाएगा। आपको जानना चाहिए जो एम एस धोनी है तो सबसे पहले जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो स्टार्ट हुआ था साउथ अफ्रीका में दो हज़ार सात में, तो उसका जो इनॉग्रल सीजन था, यानी कि पहली बार जो जो ये वर्ल्ड कप्स की शुरुआत हुई थी, तो पहला एडिशन ही भारत ने जीता था और उसकी अगुवाई कर रहे थे एम एस धोनी। देखिए फ्रेंड्स, जो ये मरकी है ना, मरकी का मतलब होता है जो इस तरह का टेंट होता है ना, इसको बोलते हैं मरकी, ठीक है। या फिर आप इससे देख सकते हैं, इस तरह के टेंट जो होते हैं इसको बोलते हैं मरकी। काफ़ी बड़े टेंट होते हैं उसके, फिर उसके अंदर कोई इवेंट चल रहा हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो मरकी है इसका मतलब ये है कि कोई इस तरह का इवेंट, मतलब जो काफ़ी पब्लिक डोमेन में हो, काफ़ी उत्सुकता हो उसके होने की, कई सारे स्टार्स उसमें शामिल होने वाले हों, तो उसको बोलते हैं मार्की इवेंट। आप इसको किसी और चीज़ के लिए भी, कोई जैसे अवार्ड होने वाला है, ठीक है, तो उसमें कई सारे सुपरस्टार पहुंचते हैं, बॉलीवुड के हों, तो आप कह सकते हैं मर्की अवार्ड फंक्शन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। केंद्र सरकार ने हाल ही में किस प्रवेश परीक्षा के लिए महिला प्रवेश की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A. The union government recently announced women entry for NDA exam. तो देखिए, यूनियन गवर्नमेंट ने यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट को कहा है कि अब जो Pune based national defence academy जो है, तो यहाँ पर अब विमेन जो महिलाएं हैं, जो ये लोग भी इसमें शामिल हो सकती हैं। और आपको बता दें, जैसे ही ये ऑर्डर पेपर्स पर आ जाएगा, ठीक है, ऑफिशियली हो जाएगा, तो उसके बाद ट्वेल्थ के बाद जो जो विमेन है ये भी अपना एनडीए का एग्ज़ाम दे सकती हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में किस बैंक को अपने पीसीए प्रतिबंधों से हटा दिया है? UCO bank, bank of India, federal bank या फिर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया? सही आंसर यहाँ पर रहेगा option A. So RBI has recently removed UCO bank from its PCA restrictions. जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा है कि यूको बैंक को अब हमने अपने पीसीए रिस्ट्रिक्शंस यानी प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क इससे अब बाहर कर दिया है। आपको बता दें, साल 2017 से ही यूको बैंक इस फ्रेमवर्क में जो है आरबीआई द्वारा डाला गया था। साथ ही आपको जानना चाहिए, अब केवल इंडियन ओवरसीज बैंक और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया केवल यही जो है इस पीसीए रिस्ट्रिक्शंस के अंतर्गत शामिल है। देखिए, पीसीए रिस्ट्रिक्शन क्या होता है?
कोई इस तरह का बैंक हो जिसकी जो फाइनेंशियल कंडीशन हो वो सही नहीं चल रही हो, या फिर एनपीए जो है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बढ़ रहा हो, प्रॉफिट लगातार नीचे घटता जा रहा हो, तो इस तरह के बैंक पर जो है आरबीआई अपनी निगरानी को काफ़ी सख्त कर देता है। ठीक है, तो उससे एक तो क्या होता है कि जब निगरानी सख्त रहती है तो धीरे धीरे जो है कंडीशन स्टेबल होने लगती है। तो जब स्टेबल हो सकती हो जाती है तो उसके बाद फिर आरबीआई उस बैंक को पीसीएफ जो फ्रेमवर्क है इससे बाहर कर देती है। आपको बता दें साल 2002 में आरबीआई द्वारा इसको इंट्रोड्यूस्ड किया गया था। यूको बैंक की बात करें तो MD and CEO Atul Kumar Goyal हैं, हेडक्वार्टर्स कोलकाता वेस्ट बंगाल में है और इसकी टैगलाइन है ऑनर्स योर ट्रस्ट। आरबीआई ने किस बैंक के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में वी वैद्यनाथन की पुनर्नियुक्ति को मंजूरी दी है? सही आंसर यहाँ पर रहेगा option C. The Reserve Bank of India has approved the reappointment of V Vaidyanathan as the managing director and chief executive officer of IDFC First Bank. और ये तीन साल के लिए इनकी नियुक्ति की गई है। साथ ही आपको जानना चाहिए आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का हेडक्वार्टर्स मुंबई में है। टैगलाइन है इसकी बैंकिंग हटके, और आजकल इसका एक कैंपेन भी चल रहा है ऑलवेज यू फर्स्ट, तो इसको भी आप टैगलाइन की तरह ही देख सकते हैं। और साथ ही आपको जानना चाहिए हाल ही में इंडियन नेवी और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक इन दोनों ने मिलकर एक ऑनर फर्स्ट नाम से बैंकिंग सॉल्यूशन लॉन्च किया है, जो नेवी के वेटरन्स हैं और सर्विंग पर्सनल हैं इनके लिए honours honour first. Bank of Baroda द्वारा कौन सा डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है? सही आंसर यहाँ पर रहेगा option D. So digital banking platform BOB World has been launched by the Bank of Baroda. तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने यहाँ पर एक रिवैम्प्ड मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया। रिवैम्प्ड मतलब कि पहले से ही कोई एप्लीकेशन होगी उसमें फिर से सुधार किया है, जिसका नाम है बीओबी वर्ल्ड। तो कई तरह की बैंकिंग सॉल्यूशंस यहाँ पर कस्टमर्स को प्रोवाइड कराई जाएंगी। इससे पहले जो ये बीओबी वर्ल्ड है इसको जाना जाता था एम कनेक्ट प्लस के नाम से। आपको जानना चाहिए बैंक ऑफ बड़ौदा के MD and CEO Sanjeev Chadha हैं। हेडक्वार्टर्स अलकापुरी वडोदरा गुजरात में है और इसके टैगलाइन है इंडियाज इंटरनेशनल बैंक। एशियाई विकास बैंक और भारत सरकार ने किस राज्य में ग्रामीण संपर्क का विस्तार करने के लिए 300 मिलियन यूएस डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. The Asian Development Bank and the Government of India signed a 300 million US dollar loan to expand rural connectivity in Maharashtra. तो देखिए एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में हमने कई जानकारी ली है, कई सारे लोन इसने भारत को दिए अलग अलग राज्यों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर अब महाराष्ट्र की बारी है, तो महाराष्ट्र को जो यहाँ पर रूरल कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराने के लिए 300 मिलियन यूएस डॉलर का एडिशनल यहाँ पर फाइनेंसिंग दी गई है। आपको जानना चाहिए एडीबी की जो स्थापना है 1966 में हुई थी, काफ़ी काफ़ी बार पूछा जाता है, और 68 मेंबर कंट्रीज जो हैं इसमें शामिल हैं।
और हाल ही में बिल्कुल लेटेस्ट हमने ये पढ़ा था कि इंडिया और एडीबी इन्होंने 112 मिलियन यूएस डॉलर का लोन साइन किया है, किस लिए? वाटर सप्लाई इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने के लिए झारखंड में। कोयला आधारित हाइड्रोजन उत्पादन के लिए रोड मैप तैयार करने वाली विशेषज्ञ समिति का अध्यक्ष कौन होगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option C. So R K Malhotra will head the expert committee to prepare road map for coal based hydrogen production. इसी तरह का क्वेश्चन हमने इससे पहले भी देखा था, मैं बताता हूँ क्या अंतर है। देखिए, तो मिनिस्ट्री ऑफ कोल ने यहाँ पर एक तो टास्क फोर्स का गठन किया है और एक एक्सपर्ट कमेटी का गठन किया है। पर्पस दोनों का एक ही है, कोल बेस्ड हाइड्रोजन प्रोडक्शन के बारे में एक रोड मैप तैयार करना। तो जो ये एक्सपर्ट कमेटी बनाई गई है ना, इसके चेयरमैन तो हैं आर के मल्होत्रा, और जो टास्क फोर्स बनाई गई है इसको हेड कर रहे हैं विनोद कुमार तिवारी। और दोनों का मकसद ही एक है, to prepare road map for coal based hydrogen production. तो ये पॉइंट्स आप याद रखेंगे। केंद्र सरकार ने new drugs, cosmetics and medical devices bill तैयार करने के लिए एक पैनल का गठन किया है। इस आठ सदस्यीय पैनल का नेतृत्व कौन करेगा? सही आंसर होगा option B. The union government has set up a panel to prepare the new drugs, cosmetics and medical devices bill. Mister V J Somani will head the eight member panel. तो देखिए यहाँ पर ministry of health and family welfares ने आठ मेंबर का एक कमेटी बनाई है, आठ मेंबर की एक कमेटी बनाई है। किसके लिए? जो ड्रग्स होते हैं, कॉस्मेटिक्स, मेडिकल डिवाइसेस, तो इनके लिए नए नए लॉज फ्रेम करने के लिए। और ये जो अब नए लॉज बनेंगे ये ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट 1940 को जो है रिप्लेस करेंगे। काफ़ी पुराना एक्ट हो गया है तो अब नया यहाँ पर लाया जाएगा। आपको जानना चाहिए इस कमेटी को चेयर करेंगे drugs controller general of India doctor V J Somani. Rabi marketing season 2022-23 के लिए गेहूं का एमएसपी क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। सो 2015 2015 is the wheat MSP for rabi marketing season 2022-23, यानी कि जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है इसके लिए, वीट के लिए, ये कितना अब कर दिया गया है? तो ये 2015 कर दिया गया है। तो यहाँ पर आप देखिए cabinet committee on economic affairs किसके द्वारा चेयर की गई है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। तो इन्होंने जो रबी क्रॉप्स हैं तो इनके लिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस को इंक्रीज कर दिया है। कौन से सीजन के लिए? 2022-23 सीजन के लिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से एक क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। पहली बात तो फ्रेंड्स आप ये जान लीजिए एमएसपी जो है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा सेट की जाती है और किसकी रिकमेंडेशन पर? Commission for agriculture cost and prices CACP की रिकमेंडेशन पर सेंट्रल गवर्नमेंट एमएसपी तय करती है। यानी कि जो एमएसपी यहाँ पर तय कर दिया किसी फल के लिए कि एक्स रुपये है, तो एक्स रुपये से नीचे गवर्नमेंट जो है उस खाद्यान्न को नहीं खरीदेगी। ठीक है, एमएसपी तय कर दिया कि आप कि हम जो है आपसे जो फसल लेंगे वो एक्स रुपये में लेंगे, उससे नीचे जो है फसल फिर खरीदी नहीं जाएगी जो भी गवर्नमेंट की एजेंसीज हैं उनके द्वारा। हालांकि आपको बता दें इस तरह कोई लॉ नहीं है कि सरकार के लिए एमएसपी तय करना कोई मजबूरी है।
ठीक है, पर सरकारें करती आ रही हैं। ना ही इस तरह की मजबूरी है कि कोई प्राइवेट प्लेयर है तो वो जो है एमएसपी पर ही खरीदेगा, वो कम पर भी खरीद सकता है, वो ज़्यादा पर भी खरीद सकता है। आपको बता दें ये 22 क्रॉप्स के लिए जो है तय की जाती है। साथ ही शुगर केन के लिए जो है फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस इस नाम से तय की जाती है। तो या तो आप कह सकते हैं 23 ओवरऑल, या आप कह सकते हैं 22 crops and fair and remunerative price for sugar cane. तो ये आप दोनों चीज़ें याद रखिएगा। तो इसमें जो 14 क्रॉप्स हैं ये खरीफ सीजन की आती हैं, रबी क्रॉप्स आती हैं 6 और बाकी 2 कमर्शियल क्रॉप्स आती हैं। ठीक है, तो इन सभी क्रॉप्स के लिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस यहाँ पर तय किया जाता है। आपको जानना चाहिए सबसे पहले उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में मिनिमम सपोर्ट प्राइस यहाँ पर फिक्स किया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। और फ्रेंड्स इसी जब मैं ये पीआईबी का जो ये लेख पढ़ रहा था, जो ये न्यूज़ थी, रिपोर्ट थी, तो इसी में एक जगह लिखा हुआ था पीएम आशा। तो इस तरह के जो है ना आपके जो बैंकिंग एग्जाम है तो इनमें जो है पूछ लेते हैं इसकी फुल फॉर्म, तो ये याद रखिएगा प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान, ये इसकी फुल फॉर्म है। तो ये है देखिए फ्रेंड्स एमएसपी इस तरह से, जैसे वीट है तो अब ये 2022-23 के लिए 2015 यहाँ पर तय की गई है, 2015 रुपये पर क्विंटल। ऐसे ही बार्ले के लिए है, ग्राम के लिए, लेंटिल्स के लिए है, ठीक है। और ये सभी जितने भी हैं ये आप याद रखेंगे कि अब जो अब जो फिक्स की गई है 2015, 1635, 5230, तो पूछ लेते हैं अभी कभी वेट के लिए कितनी है, बार्ले के लिए कितनी है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? शिक्षा पर्व 5 से 17 सितंबर 2021, नेशनल न्यूट्रिशन मिशन 1 से 30 सितंबर, फूड प्रोसेसिंग वीक 6 से 12 सितंबर। जी हाँ, तो सभी सही हैं, ऑल ऑफ द अबव. तो देखिए ministry of food processing industries ये फूड प्रोसेसिंग वीक मना रही है 6 से 12 सितंबर के बीच में। और जो नेशनल न्यूट्रिशन मिशन लिखा है यहाँ पर, नेशनल न्यूट्रिशन मंथ होगा ये, ठीक है, नेशनल न्यूट्रिशन मंथ ये 1 से 30 सितंबर तक चलने वाला है, यानी कि पूरा सितंबर चलेगा जो पोषण माह है। साथ ही आपको जानना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ये एक वेबिनार कंडक्ट करा रही है शिक्षा पर्व को लेकर, जो कि 5 से 17 सितंबर तक चलने वाला है। और इसका थीम रहेगी इसका थीम रहेगा quality and sustainable schools, learnings from schools in India. साथ ही फ्रेंड्स अब जैसे मैंने आपको बताया जब मैं इसको पढ़ रहा था पीआईबी में, तो यहाँ यहीं पर एक मेरे को ये भी मिला पीएमजी दिशा, तो इसकी फुल फॉर्म आपको जाननी चाहिए, प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान। हालांकि ये साल 2017 में लॉन्च किया गया था, पर आपको इसके बारे में जानना चाहिए। तो इसका मकसद क्या है, the scheme envisages to make six crore persons in rural area digitally literate. ये जो शब्द है ना फ्रेंड्स, ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, इसका सिनोनिम पूछ लिया जाता है, या फिर जो फिल इन द ब्लैंक्स आते हैं ना उसमें पूछ लिया जाता है कि यहाँ पर क्या आएगा। तो एक ऑप्शन ये भी रहता है। इनविसेज का मतलब होता है कल्पना करना, भविष्य में किसी चीज़ की कल्पना करना। तो यहाँ पर लिखा है ना द स्कीम इनविसेजेस, यानी कि ये स्कीम जो है कल्पना करती है किसकी, छः करोड़ पर्सन जो है रूरल एरियाज में उनको डिजिटली शिक्षा देने की। तो आई होप आप इसको समझ गए होंगे। जैसे आप अपने लिए कह सकते हैं कि हम भविष्य में जो है बैंक में पीओ बनने, पीओ बनना हम अपने आप को देखते हैं कि हम भविष्य में रहेंगे। सो आप जो है इनविसेज करते हैं अपने आप को कि आप बैंक पीओ बनेंगे। आगे देखते हैं, विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर होगा option C, world suicide prevention day is observed on tenth of September. तो 10 सितंबर को मनाया जाता है और 2021 में इसका थीम रहेगा क्रिएटिंग होप थ्रू एक्शन। भेल ने किस शहर में भारत का पहला स्वदेशी रूप से डिजाइन किया गया उच्च राख कोयला गैसीकरण आधारित मेथनॉल उत्पादन संयंत्र स्थापित किया है? पुणे, कोलकाता, हरिद्वार या फिर हैदराबाद? सही आंसर यहाँ पर रहेगा option D. So BHEL या भेल है set up India's first ever indigenously designed high ash coal gasification based methanol production plant in Hyderabad. तो हैदराबाद सिटी में इसको लॉन्च किया गया है बीएचईएल के द्वारा। बीएचईएल का जो आर एन डी सेंटर है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर, इसके द्वारा। और इस प्रोजेक्ट को फंड किया है department of science and technology ने, जिसने कि 10 करोड़ रुपए का यहाँ पर ग्रांट दिया है। आपको जानना चाहिए जो बीएचईएल है इसके चेयरमैन नलिन सिंगल हैं और हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। आयकर विवादों से बचने के लिए सीबीडीटी द्वारा कितने अग्रिम निर्णय बोर्ड स्थापित किए गए हैं? सही आंसर यहाँ पर रहेगा ऑप्शन, ऑप्शन डी यहाँ पर सही रहेगा। ठीक है, ये थोड़ा ऊपर नीचे हो गया, option D. So 3 boards for advance rulings BAR have been set up by the CBDT to help avoid income tax disputes. तो देखिए जो इनकम टैक्स से रिलेटेड जो डिस्प्यूट्स होते हैं, जो विवाद होते हैं, तो उनसे निपटने के लिए central board of direct taxes CBDT इसने 3 बोर्ड्स फॉर एडवांस रूलिंग्स इस तरह के बोर्ड्स यहाँ पर बनाए और ये जो बोर्ड्स हैं ये authority for advance rulings AAR इनको रिप्लेस करेंगे, जो ये ए आर ए 1993 में सेटअप किए गए थे। और हाल ही में हमने पढ़ा है कि जे बी मोहापात्रा इनको सीबीडीटी का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी जीन पियरे एडम्स, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस देश के लिए खेले? तो फ्रेंड्स सही आंसर होगा option B, legendary football player Jean Pierre Adams who has passed away recently played for France. तो देखिए फ्रांस के ये काफ़ी फेमस सॉकर प्लेयर थे, यानी फुटबॉल प्लेयर थे, और 39 साल ये जो है कोमा में रहे और अब इनकी मृत्यु हो गई है, 73 साल के थे। अ रूड लाइफ द मेमोआ नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सही आंसर यहाँ पर रहेगा option A. So Vir Sanghi is the author of the book titled a rude life the memoir. और आपको बता दें ये जो बुक है अ रूड लाइफ द मेमोआर, ये पेंगुइन रैंडम हाउस द्वारा पब्लिश की गई है और वीर संघी काफ़ी जाने माने जर्नलिस्ट हैं जो हिंदुस्तान टाइम्स के लिए काम कर चुके हैं।
अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. What is Rosh Hashanah? So answer is Jewish New Year. What is the capital and currency of Vietnam? So capital is Hanoi and currency is Dong. What is India's sovereign rating as per the Fitch ratings? Answer is BBB negative. Who are the authors of the book titled Back to the Roots? Tamanna Bhatia and Luke Coutinho. In which year was the Asian Development Bank founded? Answer is 1966. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है आप हमारे सेशन को बस शेयर कर दिया कीजिए ताकि हमारी रीच और बढ़ सके। देखिए काफ़ी मेहनत लगती है पर रीच इतनी पहुंच नहीं पा रही है, तो ये आप ही लोग पहुंचा सकते हैं। इसको शेयर कीजिए, किसी ग्रुप में आप ऐड हों या फिर जो आपके फ्रेंड्स हैं, आपके साथ तो कई फ्रेंड्स होंगे ना जो तैयारी कर रहे हैं, तो उनको आप हमारी वीडियो सेंड कर सकते हैं। जिसको अच्छा लगेगा वो ऑब्वियस सी बात है कि आगे देखेगा। साथ ही फ्रेंड्स अब देख लेते हैं आज के assignment questions. What is the capital and currency of Myanmar? Who will head the Taliban interim government? Pramod Bhagat is currently the world number 1 in which sport? Who is the CEO of Edinburgh, Scotland, UK based oil and gas exploration company Cairn Energy? Question का मतलब हुआ कि जो एडिनबर्ग स्कॉटलैंड यूके में इस, जो स्थित है एक oil and gas exploration company जिसका नाम केयर्न एनर्जी है, इसके सीईओ कौन है? फिफ्थ क्वेश्चन है, recently which company has decided to drop cases against India and ready to accept 1 billion US dollar offer? तो फ्रेंड्स पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें अपने दोस्तों के साथ और जो फेलो एस्पिरेंट्स हैं उनके साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। और आज का ये सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.